हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे चैनल pwt में। साथियों, अब तक हमने पढ़ रखा है Sugarcane leaf hopper के बारे में, ठीक है। जो कि लेक्चर चल रहा है वो है pyrilla perpusilla, जिसको हम लोग कॉमनली कहते हैं Sugarcane leaf hopper। अब तक के लेक्चर में यानी प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है systematic position, general appearance, distribution and life history के बारे में, यानी कि life cycle के बारे में। अगर आपको वीडियो देखना है और ये वीडियो अच्छे से और समझना है तो पिछला लेक्चर जरूर देखिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग लेक्चर नंबर 1 और लेक्चर नंबर 2 वहां पे जाकर के देख सकते हैं, या फिर आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं pyrilla perpusilla by pwt या बाय DSsir। आज हम लोग डैमेज और प्रिवेंशन एंड control के बारे में कंटिन्यू करते हैं। लेक्चर नंबर 3 होने वाला है आज का, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसा कि आप ये देख ही रहे होंगे, ये जो है ये एडल्ट है, ये एडल्ट है। जो एडल्ट है वही एग ले करता है क्लस्टर में। ये क्लस्टर में क्या है, एग्स है, ठीक है। एग्स जो है वो क्लस्टर में है और यही जो एग होते हैं वो चल के नेक्स्ट स्टेज बनता है जिसको हम लोग कहते हैं निम्फ। इसको हम लोग क्या कहते हैं, निम्फ। तो ये आपको तो पता ही होगा और इसको अच्छे से पढ़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रीवियस लेक्चर जरूर देखना पड़ेगा। और एक बार मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो Sugarcane leaf hopper lecture मैंने आपको दिया है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसीलिए मैंने सेलेक्टिव नोट बनाया है, लाइन टू लाइन सेलेक्ट करके आपको नोट प्रोवाइड में करा रहा हूँ और लेक्चर भी प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो देखिए, इसमें जो निम्फल स्टेज होता है और जो एडल्ट होता है दोनों क्या करते हैं, कॉजेज डैमेज, ठीक है। दोनों यानी both adult and nymphs causes damage, यानी Sugarcane के फसल को, गन्ने के फसल को दोनों ही क्या करते हैं, डैमेज काज करते हैं, यानी नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन उसमें से भी जो निम्फल स्टेज होता है वो ज्यादा काज करता है। क्यों? क्योंकि शुरुआती दौर है, ये पत्तों से चिपका रहते हैं। जैसे अंडा क्या होता है, सरफेस पे देता है वो, तो जब अंडा हैच करता है तो उसमें से निम्फ निकलता है। तो जो निम्फ निकलता है उसको एडल्ट होने में क्या चाहिए होता है, उसको न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है। बिना न्यूट्रिशन के वो नहीं ग्रो कर पाएगा। तो उसको ग्रो करना है और वो एक प्लांट से दूसरे प्लांट में उतना कूद करके नहीं जा सकता, ठीक है, क्योंकि अभी वो क्या है, निम्फल स्टेज में है, ठीक है, उसके विंग्स अभी डेवलप नहीं हुए हैं अच्छे तरीके से। तो इसलिए जो निम्फ है वो पौधों को ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। करते क्या है, ये कैसे नुकसान पहुंचाते हैं, तो देखिए जो निम्फ होता है या एडल्ट होता है वो जो प्लांट है उसके लीव्स के सैप को यानी रस को चूस लेते हैं, और जब रस को चूस लेते हैं तो वहां पर फंजाई ग्रो कर जाता है। क्या ग्रो करता है, फंजाई ग्रो करता है, और वहां पे फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाता। तो उस लाइन को हम लोग देखते हैं, They suck the cell sap by their rostrum, उनका जो निकला हुआ पोर्शन है रोस्ट्रम, जो पियर्सिंग यानी धसा करके वो क्या करते हैं, सेल को चूस लेते हैं, सेल सैप को, ठीक है, जो लिप्स होते हैं उसके सेल सैप को क्या करते हैं, चूसते हैं, ठीक है, रोस्ट्रम के थ्रू, जिससे एज अ रिजल्ट, जिससे क्या होता है, as a result the leaves turn pale yellow and dry up. वो जो लीव्स होता है वो क्या हो जाता है, पेल येलो यानी हल्का येलो कलर में हो जाता है। जैसे पत्तियाँ सूखती हैं तो आप देखते ही होंगे वो येलोइश कलर हो जाता है, तो उसका भी हाल ये लोग ऐसे ही करते हैं। और, और क्या करता है, ये तो पत्तियाँ सुखा ही रहा है और साथ ही साथ में करते क्या है, कैसे ये होता है, तो दे सिक्रीट, ये क्या करते हैं, सिक्रीट करते हैं स्वीट स्टिकी ट्रांसपेरेंट लिक्विड। ये क्या सिक्रीट करते हैं, स्वीट थिकी, थिकी स्टिकी यानी थिकी भी कह सकते हैं, स्टिकी चिपचिपा, ट्रांसपेरेंट, ठीक है, ट्रांसपेरेंट लिक्विड सिक्रेट करते हैं जिसे हम लोग हनी ड्यू कहते हैं। और ये कैसा होता है, स्वीट, जैसा कि टेस्ट में क्या है, स्वीट है, तो इसी के कारण जहाँ पे ये सिक्रीट करते हैं या रिलीज करते हैं वहाँ पर क्या ग्रो कर जाता है, growth of fungus, leading to growth of fungus that is black sooting mould, ठीक है, ब्लैक शूटिंग माउल्ड यानी जो फंगस है वो ग्रो कर जाता है। उसके लिए एक अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट ये लोग कर देते हैं ताकि वहाँ पे फंजाई ग्रो करे, और फिर फंजाई ग्रो करता है तो वो भी डैमेज काज करता है, ठीक है। तो इसी कारण जो रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस होता है वो रिटार्ड हो जाता है, वो घट जाता है, ठीक है, वो क्या हो जाता है, उसको कमी आने लगती है। और आपको पता है कि जो प्लांट्स होते हैं वो ड्यू टू फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण के दौरान ही अपने भोजन को क्या करते हैं, बनाते हैं। तो यानी कि गन्ने का जो फसल है उसको नुकसान कैसे पहुँच रहा है, इन पेस्ट के कारण, और डबल नुकसान पहुँच रहा है। एक तो लीफ डैमेज हो रहा है, ऊपर से जो ब्लैक माउल्ड है यानी जो फंजाई वो भी ग्रो कर जा रहा है, ठीक है, ब्लैक सूटी माउल्ड, ठीक है, वो भी ग्रो कर जा रहा है, जिसके कारण और नुकसान हो रहा है। और जो आपका कंटेंट फोटोसिंथेसिस नहीं हो पा रहा है तो जो आपका जो पूरे मटेरियल का कंटेंट है यानी जो शुगर प्रोडक्शन है उस पर इम्पैक्ट पड़ता है। तो कैसे पड़ता है, तो देखिए, the attack of this pest यानी इन पेस्ट के अटैक के कारण, यानी ये जो कीट पतंगे हैं, ठीक है, जो ये कीट हैं, ठीक है, पेस्ट हैं जो कि फसल को नुकसान पहुँचा रहे हैं, इनके कारण जो क्वालिटी होता है, ठीक है, quality and quantity, quality and quantity of sugar is affected, यानी उसको क्या पड़ता है, प्रभाव पड़ता है, किसको, क्वालिटी में भी और क्वांटिटी में भी, ठीक है। क्वालिटी यानी उसका जो नेचर है वो भी क्या करता है, नुकसान हो जाता है, और क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों क्या करते हैं, अफेक्ट होते हैं। तो देखिए जो सुक्रोज कंटेंट है वो घट जाता है। सुक्रोज यानी जो हमारा शुगर प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी है, ठीक है, जो मटेरियल है, ठीक है, लिक्विड। तो देखिए सुक्रोज कंटेंट जो शुगर है उसका जो कंटेंट होता है वो दो से पाँच परसेंट क्या हो जाता है, घट जाता है, और लगभग पैंतीस percent total reduction of sugar, यानी वो जो फसल है जितने एरिया में हम लोग बोते हैं, उसमें लगभग लगभग एक डेटा है 35% शुगर का जो कंटेंट है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। टोटल कंटेंट में से 35% रिडक्शन हो जाता है, ठीक है, टोटल रिडक्शन इन शुगर, ठीक है। नेक्स्ट है कि अब ये तो डैमेज हो गया, और डैमेज किसके द्वारा हुआ, ये इन्हीं पेस्ट के कारण। कौन सा पेस्ट है, pyrilla perpusilla, ठीक है, जिसका नाम हम लोग कॉमनली कहते हैं Sugarcane leaf hopper, ठीक है। अब इसको बचाया कैसे जाए, इससे रोकथाम कैसे करें, तो देखिए आपका जो फसल है वहां पे जो अंडे हैं उसको क्या करिए, कलेक्ट करिए और उसको डिस्ट्रक्ट कर दीजिए बाय बर्निंग, ठीक है। यानी collection and destruction of egg masses of pyrilla, यानी जो pyrilla perpusilla का जो अंडा है उसको क्या करिए आप कलेक्ट करिए और उसको डिस्ट्रक्ट कर दीजिए, ठीक है, उसको क्या कर दीजिए, नष्ट कर दीजिए बाय बर्निंग। एक प्रोसेस है, जला भी सकते हैं आप, जो पत्तियां होती हैं उसको इकट्ठा करिए, क्या करिए, जहाँ पे है, जैसे हम लोग क्या करते हैं, कूड़ा होता है, ढेर सारा कूड़ा हो जाता है, उसको क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं घरों में से, उसके बाद जला देते हैं, ठीक है, फिर वो इधर उधर नहीं घूमता। तो इसी का ऐसे ही हम लोग क्या करेंगे, इनके पत्तियों पे जो अंडे हैं उसको कलेक्ट करेंगे, ठीक है, मासेस, ठीक है, मासेस जो ढेर सारे हैं, ढेर सारे अंडे हैं, कलेक्ट करके किसके, pyrilla perpusilla के अंडे को कलेक्ट करके उसको हम लोग जना, जला देंगे, ठीक है, जला देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है और क्या है, जो जिस लैंड में यानी जिस जमीन में हम गन्ने को बोएंगे, ठीक है, उसमें नाइट्रोजन का कंटेंट बैलेंस्ड होना चाहिए, ठीक है, यानी पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए, ठीक है। The quantity of nitrogen should be well balanced in the soil, जिस मिट्टी में हम उसे बोएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि जो रेजिस्टेंट वैरायटी है, ठीक है, जो डिजीज मतलब कि ये जो पेस्ट रेजिस्टेंस वैरायटी है उसको भी हम लोग क्या करा सकते हैं, डेवलप करा सकते हैं या ग्रो करा सकते हैं, ठीक है। द, हमें जो ग्रोइंग के लिए जो मटेरियल यूज करना है, जो क्रॉप्स यूज करना है Sugarcane का वैरायटी, वो कैसा होना चाहिए, resistant varieties of sugarcane should be taken, लेना चाहिए और उसको बोना चाहिए। उसमें से है सी ओ थ्री एटी फाइव, ये उसका वैरायटी है जिसके पास रेजिस्टेंट क्या है, डेवलप कर जाता है। आगे है ratoon crop should be avoided. जो रैटून क्रॉप होता है, रैटून का मतलब आप लोग देखते होंगे जो Sugarcane है उसका जो बुआई होता है वो रेटेनिंग के थ्रू होता है। रेटूनिंग का मतलब है जो, जो फसल है उसको ऊपर से काट देते हैं, ठीक है, यानी जो ग्राउंड के ऊपर का थोड़ा सा पोर्शन है वहां से काट देंगे पूरा फसल, और जो आपका रूट का पोर्शन रहेगा और थोड़ा सा निकला रह-, हुआ रहेगा ग्राउंड के ऊपर, उसको हम लोग ले लेते हैं। तो होता क्या है कि कभी-कभी जो अंडे होते हैं वो उसके पोर्शन में रह जाते हैं, फिर है, फिर हैच होता है, तो जब उसमें से लीफ नया निकलने लगता है तो उनको घर मिल जाता है पर्याप्त मात्रा में, तो इसलिए रैटून क्रॉप्स को बचना चाहिए उसको लगाने से, ठीक है, शुड बी अवॉइडेड, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर जो इंडियन कंट्री में, हमारे कंट्री में जो गन्ने की खेती होती है इसी प्रोसेस के थ्रू होती है, ठीक है। सपोज करिए ये गन्ने का पूरा स्टेम है, ठीक है, ये पूरा गन्ना है और यहाँ से हमने गन्ने को काट दिया और इतना पोर्शन रहने दिया ज़मीन में, फिर वो अपने आप नेक्स्ट सीजन में ग्रो कर जाएगा। तो ये प्रोसेस से हमें बचना है ताकि हमारा फसल जो हो नुकसान ना हो उतना। और क्या है, या तो फिर हम केमिकल्स यानी कुछ मैकेनिकल मेथड है, कुछ केमिकल मेथड भी है, ठीक है। केमिकल मेथड क्या है, केमिकल मेथड, और ये जो था बायोलॉजिकल मेथड था, मेथड है, आप लिख सकते हैं अपने जो थ्योरी है उसको और सुंदर बना सकते हैं कि प्रिवेंशन control कैसे by mechanical, by mechanical method, by chemical method, by biological method, ठीक है। आप सब हेडिंग भी कर सकते हैं इसमें। तो कह रहा है कि the spraying of 0.25% endosulfan, endosulfan chemical का नाम है, उसका छिड़काव कर सकते हैं, ठीक है। या फिर, या फिर और यहाँ पे, या फिर इसको कर सकते हैं, या फिर इसको कर सकते हैं, किसको, 0.025% फेरोथियोन, फेनिट्रोथियोन का भी छिड़काव आप कर सकते हैं, या फिर आप छिड़काव कर सकते हैं 0.01% एंड्रीन एमल्सन, कैसे, 5 लीटर पर एकड़, 5 लीटर पर एकड़ अमाउंट है, ठीक है। या फिर आप BHC का डस्ट, BHC डस्ट यानी इसका पाउडर का क्या करते हैं, छिड़काव कर सकते हैं। BHC यानी बेंजीन हेक्साक्लोराइड, ठीक है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड BHC का भी छिड़काव कर सकते हैं आप। इस क्या करते हैं, लेकिन कब, ऑनवर्ड सितंबर, ठीक है, फ्रॉम सितंबर ऑनवर्ड, सितंबर ऑनवर्ड्स, ठीक है। तो ये था दोस्तों हमारा, ये था, इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं किससे, पेस्ट से अपने क्रॉप्स को, किस क्रॉप्स को, Sugarcane को। तो यहाँ पर आपका complete sugarcane leaf hopper का हमने क्या डिस्कस कर लिया, हमने distribution डिस्कस कर लिया, सिस्टमेटिक पोजीशन डिस्कस कर लिया, general appearance यानी ये जो पेस्ट है pyrilla perpusilla जो कि गन्ने के फसलों को नुकसान पहुंचाता है, और हमने ये भी देखा कि गन्ने के फसलों के साथ साथ और भी कई ऐसे फसल होते हैं जिस पे ये नुकसान पहुंचाता है, ठीक है, और कभी-कभी भिंडी और करेला पे भी पहुंचाता है। तो इन सभी के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ठीक है। किसके इसके बारे में फिर से देख लीजिए, हमने अभी तक systematic position, distribution, general appearance, life history, damage और उसके बाद prevention एंड control. तो यहीं पे ये लेक्चर सीरीज समाप्त होता है pyrilla perpusilla का। होप आपको ये पूरा लेक्चर सीरीज समझ में आया होगा। और हाँ, आप लोग सारे लेक्चर को देख लीजिएगा, लेक्चर नंबर 1, 2 और ये लेक्चर नंबर 3 था, ठीक है। Thank you. आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
तो आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया और नेक्स्ट हम लोग और अच्छे टॉपिक के साथ आएंगे जो कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स है और बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है bsc स्टूडेंट के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ और नए नोट्स के साथ। Thank you.